नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका स्टडी माय वे के इस यूट्यूब चैनल पर। सो पिछले कल 25 अगस्त को मेरा Typing Test का पेपर था JOA IT 939 का। तो उसमें मेरा क्या एक्सपीरियंस था, क्या टाइपिंग एक्सपीरियंस था, उससे पहले भी मैं 817 में भी Typing Test दे चुका हूँ और उसमें डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन भी मैं डीवी भी दे चुका हूँ। 5 अगस्त को मेरी डीवी थी और पिछले का कल जो था मेरा 25 अगस्त को JOA IT 939 का Typing Test था। तो मैं अपना एक्सपीरियंस आपके साथ शेयर करूंगा, क्योंकि इसके लिए बहुत से कमेंट्स कमेंट बॉक्स में भी आए थे कि आपने पिछले कल टाइपिंग का पेपर कोई भी शेयर नहीं किया। तो फिर मैंने उनको बताया कि मेरा Typing Test था पिछले कल, तो मैं उसमें ही बिज़ी था। तो फिर वो कहने लगे कि आप अपना एक्सपीरियंस शेयर करें कि आपने कैसे कैसे आपका पेपर भी शेयर करें और आपने जो टाइप किया उसको भी शेयर करें और क्या क्या आपका एक्सपीरियंस रहा उसको शेयर करें। तो देखिए, ये आया था मेरा टाइपिंग का पेपर जो मैं आपके सामने शेयर कर रहा हूँ। ये मेरा ही टाइपिंग का पेपर है और इसमें मैंने ही ये लाइंस और ये 1 2 3 जो लिखे हैं ये मैंने ही लिखे हैं और ये मेरा ही पेपर है। बैच 3 एंड 4 था मेरा और आप यहाँ पे डेट पढ़ सकते हैं 25 अगस्त। और यहाँ पे देखिए 1506 ही स्ट्रोक्स थे। तो अगर ये किसी को Typing Test इस, इस वाली शिफ्ट का अगर क्लियर करना था तो उसे पूरा पेपर टाइप करना ज़रूरी ही था, क्योंकि 1500 तो आपके टाइप किए होने ही चाहिए कम से कम। तो देखिए फिर ये मेरा जो था, ये मेरा वो है जो मैंने टाइप किया था। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने इसको अच्छे ढंग से चेक किया है तो मुझे 10 गलतियाँ मिली हैं इसमें और मेरे स्ट्रोक्स जो हैं वो लगभग 1650 के करीब हैं। 1650 के करीब मेरे स्ट्रोक्स हैं और उसमें 10 मिस्टेक्स हैं और लाइन रिपीट या लाइन मिस कोई भी नहीं है। इसमें देखिए मिस्टेक्स मेरी ये हुई हैं, देखिए देखिए जैसे ये द लिखना था टी ई एच हो गया है, या फिर यहाँ पे देखिए ये था प्रोविजंस था, यहाँ पे प्रोविज़न लिखा गया है मेरे से, प्रोविजंस था, यहाँ पे एस नहीं लगाया मैंने। फिर उसी तरह से अगर मैं और गलतियाँ आपको बताऊँ तो यहाँ पे मैंने ढूंढी थी लेकिन अभी मुझे दिख नहीं रही है। ऐसी ही गलती है मेरी, जैसे कि अगर कहीं पे मैंने ये देखिए सेक्शन 5 लिखना तो एन फाइव हो गया है यहाँ पे, और लास्ट में द लिखना था तो टी जी ई हो गया है। तो इस तरह की गलतियाँ हैं मेरी। और कुछ ऐसी गलतियाँ भी हैं जहाँ पे मतलब फुल स्टॉप लगाना था तो कोमा लग गया है, तो इस तरह की गलतियाँ हैं मेरी। या फिर कुछ जगह पे जैसे कैपिटल लेटर बोला था तो मेरे से स्मॉल, स्मॉल लेटर यूज़ हो गया है वहाँ पे, तो इस तरह की गलतियाँ हो रही हैं। तो ये तो मैंने आपको अपना पेपर दिखा दिया, आप फिर से देख सकते हैं इसको। और इसमें मैंने लगभग 1650 ही स्ट्रोक्स हैं मेरे। और ये मेरा ऊपर वाला जो था ये था टाइपिंग का जो टेस्ट होता है। तो देखिए अब कुछ लोग जो पूछ रहे थे कि साउंड वहाँ पे आती है कि नहीं जो टाइप कर रहे होते हैं, तो देखिए मुझे तो ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं आती, मैं 817 में भी दे चुका हूँ, उसमें मुझे कोई साउंड जैसी प्रॉब्लम नहीं आई। लेकिन जिन लोगों की यह फ़र्स्ट बार है या फिर सेकंड या थर्ड बार भी होती है ना, तो देखिए स्टार्टिंग में तो सभी को फ़ियर होता है, क्योंकि अब ऐसा तो है नहीं कि कि आपकी टाइपिंग अगर आप घर में चालीस पचास मारे तो आप हंड्रेड परसेंट आपकी क्लियर ही होगी, क्योंकि वो उस समय की सिचुएशन पे निर्भर करता है कि उस उस दस मिनट मिनट्स में आपकी कैसी सिचुएशन है। आपको उस दिन हाथ में दर्द भी हो सकती है, बुखार भी हो सकता है या कुछ भी हो सकता है। आपके उस दिन दिन कैसा है आपका वो उस पर डिपेंड करता है, या उस आपके वो दस मिनट कैसे हैं उस पर मैक्सिमम डिपेंड करता है आपका। तो ऐसा तो है नहीं कि किसी के चालीस वर्ड पर मिनट घर में आ रही थी तो वहाँ पे भी चालीस ही आएगी। हो सकता है वहाँ पे आपकी इंक्रीज़ भी कर जाए और हो सकता है डिक्रीज़ भी कर जाए, और ऐसा भी हो सकता है कि आपकी टाइपिंग ही क्लियर ना हो, थर्टी वर्ड पर मिनट ही ना आए। तो देखिए साउंड की जो मैं आपको प्रॉब्लम बता रहा हूँ, ऐसी कोई बड़ी प्रॉब्लम नहीं आने वाली है। छोटे छोटे कैबिन जैसे भी बने हैं ताकि वो साउंड को रोक सकें, और कुर्सी जो आपके बैठने का जो है वो भी काफ़ी अच्छा है, तो उसमें भी आपको कोई रिलैक्स करके आपको रिलैक्सिंग आपको वहाँ पे इन्वायरमेंट मिलेगा। तो साउंड वाली तो कोई दिक्कत नहीं है, और आपको अपनी ही टाइपिंग पे ध्यान देना है। वहाँ पे आपको क्लिपबोर्ड भी मिल जाएगा, उसमें आप अपना पेज भी लगा सकते हैं और बाकी कीबोर्ड भी आप अपना ले जा सकते हैं, लेकिन कीबोर्ड वही होना चाहिए जो आपका यूएसबी से कनेक्ट हो जाए और वायर वाला होना चाहिए, वायरलेस नहीं होना चाहिए। देखिए, और ना ही गेमिंग वाला आपका कीबोर्ड होना चाहिए। तो ये आपको ध्यान में रखनी है चीज़ें। फिर उसके साथ ही आपको जो है ना, जब आप जैसे साढ़े नौ बजे आपकी शिफ्ट है तो आपको साढ़े नौ और मैक्सिमम आपको दस बजे तक वहाँ पहुँच जाना है। और दस बजे जैसे आप एंट्री करेंगे, क्योंकि जो आपके एम्प्लॉयज़ का होते हैं आपके, तो उनका भी जो ऑफिस टाइम होता है वो दस बजे से स्टार्ट होता है। तो मैक्सिमम आपके जो एम्प्लॉयज़ हैं वो दस बजे ही आते हैं। तो देखिए आपको दस बजे आ जाना है। फिर आपको जो मेन गेट है ना वहीं से एंटर करना है, क्योंकि जब आठ सौ सत्रह वाली टाइपिंग थी तो हम जो कैंटीन वाला जो नीचे वाला जो छोटा सा गेट होता है वहाँ से एंटर करते थे। लेकिन इस बार डीबी भी चल रही है एट वन सेवन की, तो ऊपर वाले हॉल बिजी हैं आपके, तो आपके जो मेन गेट से आप एंटर करेंगे तो और आपका जो ग्राउंड फ्लोर है ना वहीं पे आपकी कंप्यूटर लैब है, तो उसके बाहर जो कुर्सियाँ लगी होती हैं ना वहाँ पे आपको बिठा रहे हैं। और वहीं पे एक रिसेप्शन जैसा है बना है, वहाँ पे आपका रोल नंबर बोलेंगे तो वहाँ पे आपको अपनी एक ओ आर ए और एडमिट कार्ड वो आपको सबमिट कर देना है वहाँ पे, ठीक है। और जिनके जो कहते हैं कि हमारे पास आईडी, हमारी लॉगिन आईडी गुम हो गई है या फिर पासवर्ड भूल गए हैं तो लॉगिन नहीं हो पा रहा है, तो ओ आर ए कैसे निकालें, तो अगर आपके पास ओ आर ए नहीं है तो आप सिर्फ एडमिट कार्ड लेके भी जा सकते हैं, वहाँ पे आपका ओ आर ए निकल जाएगा। वहाँ पे वो बोल रहे हैं कि आप इस रूम में जाइए और वहाँ पे अपना ओ आर ए निकाल लीजिए, प्रिंट आउट निकाल लीजिए वहाँ से, तो आपका ओ आर ए तो आपको वहाँ पे मिल जाएगा अगर आप नहीं निकाल पा रहे हैं घर से, और अगर आप निकाल पा रहे हैं तो घर से ही प्रिंट आउट लेके जाएँ। फिर मैं नेक्स्ट बात करूँगा। नेक्स्ट मैं अगर बात करूँ तो बहुत से लोगों को कन्फ्यूज़न रहती है कि लाइन स्किप या फिर लाइन रिपीट का क्या पेनल्टी पड़ेगी या फिर डिस्क्वालीफाई तो नहीं हो जाएंगे। तो इसके बारे में मैं आपको डिटेल से बता देता हूँ। देखिए, लाइन रिपीट हो जाए या फिर लाइन स्किप हो जाए तो इससे आप डिस्क्वालीफाई नहीं होंगे, पहली बात तो ये है।
डायरेक्टली आप डिस्क्वालीफाई नहीं होंगे, लेकिन अगर बाद में अगर आपकी स्पीड कम पड़ती है तब आप डिस्क्वालीफाई हो सकते हैं। देखिए लाइन रिपीट और लाइन मिस का दोनों का एक ही एक ही तरह से सॉल्व होते हैं ये। देखिए अगर मान लीजिए ये मेरी लाइन थी थर्ड लाइन, अब मान लीजिए अगर मैं इसको मिस कर गया हूँ, ठीक है, मिस कर गया हूँ इसको मैं, तो इसमें मान लीजिए मैं ऐसे ही अंदाजे से ले रहा हूँ, मान लीजिए सौ स्ट्रोक्स थे इसमें, ठीक है, सौ स्ट्रोक्स थे, तो इसको आपको पता है कि हमारा जो एक वर्ड होता है वो पाँच स्ट्रोक्स के बराबर होता है, तो इसको पाँच से डिवाइड कर देंगे, यानी कि आपकी ट्वेंटी मिस्टेक्स हो जाएंगी। तो जितना आपने टाइप किया होगा, अगर मान लीजिए आपके सत्रह सौ स्ट्रोक्स थे, तो आपको पता है कि सत्रह सौ स्ट्रोक्स पे हमारी सत्रह मिस्टेक्स माफ़ होती हैं, सोलह सौ पे हमारी सोलह मिस्टेक्स माफ़ होती हैं, ठीक है। ये तो आप सभी को पता ही होगा कि जितने आप स्ट्रोक्स मारोगे उस हिसाब से आपकी गलतियाँ माफ़ होती हैं। तो जैसे सोलह सौ मारोगे तो सो सोलह गलतियाँ माफ़ हो जाएंगी, ठीक है, और सत्रह सौ मारोगे तो सत्रह माफ़ हो जाएंगी, ये मैं बता दिया आपको फिर से। तो मान लीजिए मैंने सत्रह सौ मारे थे, ठीक है, उसमें मैंने एक लाइन स्किप कर दी, ठीक है, लाइन स्किप कर दी मैंने, और वो लाइन में मतलब मान लीजिए सौ आपके सौ स्ट्रोक्स थे, आपको काउंट कर लेना अगर आपने लाइन स्किप या लाइन रिपीट कर दी है, दोनों में सेम ही तरह से होगा। पाँच से डिवाइड करना है उसको, फिर उसके बीस, यानी कि जितना भी आपका यहाँ पे आएगा ना रिजल्ट, वो मिस्टेक्स होंगी आपकी। फिर उन मिस्टेक्स को आपने वर्ड्स जो आपके में बनेंगे, जैसे आपने सत्रह सौ, जैसे पंद्रह सौ ले लेता हूँ मैं, पंद्रह सौ मिनिमम होते हैं ना, तो पंद्रह सौ अगर मान मान लीजिए आपने स्ट्रोक्स मारे थे, तो उसको पाँच से डिवाइड करते हैं तो आपके तीन सौ वर्ड्स हो जाते हैं। और इसको अगर मैं टेन से डिवाइड करूँ तो आपकी स्पीड आ जाती है थर्टी वर्ड पर मिनट। इस तरह से स्पीड निकालते हैं। उसी तरह से आप बाकी और के लिए भी कर सकते हैं, सत्रह सौ के लिए भी कर सकते हैं। तो उस तरह से आपने वर्ड्स निकालने हैं और उन वर्ड्स में से जो आपने लाइन मिस करी थी उसमें कितने वर्ड्स हैं, या लाइन रिपीट करी थी उसमें कितने वर्ड्स हैं, उससे माइनस करना है, फिर आपने स्पीड निकालनी है। तो उस तरह से अगर आपकी स्पीड अगर ट्वेंटी नाइन पॉइंट फाइव से भी अगर प्लस आती है, मान लीजिए ट्वेंटी नाइन पॉइंट फाइव से पहले तो आपको तीस आनी चाहिए, तीस आती है तब तो आप बिल्कुल सेफ़ एंड बिल्कुल क्वालिफाई करेंगे आप। अगर तीस से ज़्यादा आती है तब भी क्वालिफाई करेंगे, लेकिन तीस से कम अगर मान लीजिए टू ट्वेंटी नाइन पॉइंट फाइव आती है, प्लस आती है, ट्वेंटी नाइन पॉइंट सिक्स आती है, ट्वेंटी नाइन पॉइंट एट आती है, तो इसमें तो मैं कंफर्म करके नहीं कह सकता, लेकिन ट्वेंटी नाइन पॉइंट सिक्स को मेरे हिसाब से अगर चले तो थर्टी मान सकते हैं, क्योंकि कई बार ये हो चुका है शायद पहले भी, मुझे जहाँ तक इन्फॉर्मेशन मिली, और जो इन्होंने कमीशन ने जो अपना वो शेयर किया था कि टाइपिंग कैसे टाइपिंग स्पीड कैसे कैलकुलेट करते हैं, तो उसमें भी उन्होंने एक ट्वेंटी नाइन पॉइंट एट निकाला था एक की स्पीड, और उसको बाद में राउंड ऑफ करके थर्टी कर दिया था। तो अब ये मुझे भी पूरी तरह से क्लियर नहीं है, लेकिन आप इतना मान के चलिए कि आपको थर्टी वर्ड पर मिनट करना ही है किसी भी तरह से इंग्लिश में, और हिंदी में है अगर तो ट्वेंटी फाइव वर्ड पर मिनट निकालनी है स्पीड।
तो आशा करता हूँ कि आपको लाइन रिपीट और लाइन जो स्किप होती है उसके बारे में पूरा इन्फॉर्मेशन मिल चुकी होगी। कुछ लोग ये भी डाउट आती है कुछ लोगों की, जैसे कॉम्पिटेंट है मान लीजिए, इसमें मान लीजिए पहले आप आपने एम की जगह एन कर रख दिया था, फिर अगर ये एन जो था इसकी जगह आपने एम टाइप कर दिया, तो एक ही वर्ड में मान लीजिए दो गलतियाँ होंगी। और ये स्ट्रोक्स कितने थे इसमें, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ स्ट्रोक्स थे इसमें। तो अब कुछ लोग बोलते हैं कि भाई ये कहीं पे दो मिस्टेक्स तो नहीं काउंट हो जाएंगी, क्योंकि ये नौ या दस स्ट्रोक्स होते किसी में, तो अगर उसमें दो गलतियाँ होंगी तो कहीं पे दो मिस्टेक्स तो नहीं काउंट हो जाएंगी। देखिए इसके बारे में भी रूल बताया है कमीशन ने कि जैसे आपका ये कॉम्पिटेंट वर्ड है ना, इसमें चाहे एक वर्ड आपने मिस कर दिया या एक वर्ड आपने गलत कर दिया, एक लेटर की बात कर रहा हूँ मैं, लेटर की, किसी एक वर्ड में अगर आपका एक भी लेटर गलती है या दो लेटर की गलती है, लेकिन वो वर्ड एक ही होना चाहिए, तो वो एक ही मिस्टेक काउंट की जाएगी। भले ही आपने एम मिस कर दिया हो, एन मिस कर दिया हो, वो एक ही मिस्टेक काउंट की जाएगी, पर वो इस उसी में काउंट की जाएगी कि एक ही वर्ड के लेटर होने चाहिए वो। और अलग अलग वर्ड के लेटर हैं तो आपकी उतने ही मिस्टेक्स काउंट होंगी, अगर एक ही वर्ड में है तो एक ही मिस्टेक काउंट होगी। तो ये भी मुझे लगता है कि आपको क्लियर हो चुका होगा। और उसके साथ मैं आपको बता दूं कि जो आपके टाइपिंग के पेपर है ना, वो मैं हर वीडियो में बताता रह रहा हूँ कि एक ही पैटर्न पे आ रहे हैं लगभग, अगर आप मान के चलें तो। देखिए करप्शन से रिलेटेड मुझे जहाँ तक देखने को मिला है, तो ये जो लाइन थी ना प्रिवेंशन ऑफ करप्शन एक्ट, ये मुझे कम से कम चार से पाँच टाइपिंग पेपर्स में देखने को यही सेम लाइन देखने को मिली है। तो इस तरह से अगर आप तैयारी करेंगे तो ये देखिए यहाँ पर भी, तो जो आपके टाइपिंग पेपर हैं जो पुराने वाले, जो आगे आने वाले टाइपिंग है, जैसे किसी की आज हुई या कल होगी या फिर बाद में जब भी होगी, सितंबर में होगी, और क्लरिकल की भी आएंगी जो 962 है आपकी, इसकी भी टाइपिंग होगी, 965 की भी टाइपिंग होगी। तो उसमें भी अगर जब आप आपकी टाइपिंग टेस्ट होती है तो उससे पहले वाले जो आपके पेपर्स आ रहे होते हैं तो अगले वाले भी उससे थोड़े रिलेटेड ही आते हैं। तो आपके जो वर्ड्स होते हैं ना, आपके डिफ़िकल्ट वर्ड्स होते हैं, उनको अगर आप अच्छे से टाइप करें ना घर में पहले से ही, तो काफ़ी ज़्यादा आपको जो है बूस्ट मिलती है आपकी स्पीड में। क्योंकि जब आप देखिए कमीशन है ये मान लीजिए, अब मान लीजिए आप स्पेलिंग ही आपने पहले तो याद कर ली, मान लीजिए स्पेलिंग, कुछ लोगों को इसमें कन्फ्यूज़न हो जाती है स्पेलिंग में ही। तो देखिए कुछ लोगों को इसमें जो है कमीशन वाली जो स्पेलिंग है ना, इसमें कन्फ्यूज़न होती है, मैंने देखा है कई लोगों को। मान लीजिए कुछ लोग जो है एक ही एम लगाते हैं या एक ही एस लगाते हैं, लेकिन यहाँ पे डबल एम डबल एस होता है। तो कुछ लोग जो है जल्दी जल्दी में एक ही एस लगा पाते हैं, एक ही एम लगा पाते हैं। तो अगर आपने इसकी कमीशन की अपने घर में टाइपिंग में अच्छी वर्ड को इसको 10-15 बार टाइप किया हो मिनिमम, तो आपको कोई गलती नहीं होगी आपके इसमें। आप वहाँ पे सिर्फ इतने लाइन पढ़ेंगे कि the commission notes that the Jammu and Kashmir, आप एकदम से टाइप कर देंगे इसको। आपको मतलब कीबोर्ड की तरफ देखने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ पेज की तरफ देखते रहिए, ना स्क्रीन की तरफ देखें, पेज की तरफ देखते रहेंगे और टाइप होता रहेगा।
ठीक है, तो इस तरह से आपकी जो है ईज़िली आपकी, जहाँ तक मुझे लगता है कि HPSSC की जो टाइपिंग है वो ईज़िली क्लियर हो जाती है मैक्सिमम लोगों की इस टाइम पे, क्योंकि इस टाइम पे सबके पास ही लैपटॉप होता है। लैपटॉप नहीं भी होता है तो वो साइबर कैफ़े में चले जाते हैं पंद्रह से बीस दिन, तो ईज़िली मतलब कीबोर्ड भी चार सौ से पाँच सौ रुपये का आ ही जाता है, तो ईज़िली ख़रीद लेते हैं मैक्सिमम लोग। तो मुझे तो नहीं लगता कि टाइपिंग अब कोई डिफ़िकल्ट लेवल रहा है इसमें। हाल हालांकि जब तक इस टाइपिंग पेपर को थोड़ा डिफ़िकल्ट ना किया जाए तो उससे टाइपिंग में थोड़ी प्रॉब्लम आ सकती है आगे वाले कैंडिडेट्स को, लेकिन अभी तक जो पेपर आ रहे हैं वो अभी के टाइम से बताऊं तो इजी हैं। तो यही मैं इस वीडियो में बताना चाहूँगा आपको, और इसी तरह से मैं आपको टाइपिंग पेपर जो है आपको प्रोवाइड करता रहूँगा, और आपको लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल ही जाता है, तो वहाँ से आप इजीली डाउनलोड कर लेते होंगे, आशा करता हूँ आप सभी। और इसको अच्छे से आप टाइपिंग भी कर रहे हो, और कुछ लोगों की जो है टाइपिंग इससे इम्प्रूव भी हो रही होगी। तो अगर इम्प्रूव हो रही है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दिया करो और चैनल को सब्सक्राइब कर लें इसी तरह की वीडियोस के लिए। और आगे भी मैं आपको जो टाइपिंग पेपर है वो इसी तरह से प्रोवाइड करता रहूँगा। धन्यवाद।